Hello everyone, welcome to my channel. मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की जो video है उसमें हम देखने वाले हैं whipped cream को हम कैसे dark colour karange, स्पेशली black and red. जब भी हम whipped cream को dark colour करने जाता है, थोड़ा लाइट कलर तो आसानी से हो जाता है, पर जब हम डीप करते हैं उसको डीप रेड या फिर डीप ब्लैक, डीप ब्लू, तब हमें प्रॉब्लम होता है। तो चलिए आज एक सिंपल सी ट्रिक मैं बता दूंगी whipped cream को कैसे हम dark colour karange. whipped cream क्या बटर क्रीम, अब कोई भी क्रीम को इस तरह से dark colour कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं video को।
मैंने यहाँ पे लिया है whipped cream. मैंने पहले से ही क्रीम को व्हिप्ड करके रखा है। तो अभी मैं सबसे पहले क्या करूँगी, इसको डार्क करने के लिए कलर को, ठीक है, हम यूज़ करेंगे यहाँ पे कोको पाउडर, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्रीम को हमें डार्क करना है तो थोड़ा सा हमें कोको पाउडर क्रीम में मिक्स करना है। तो थोड़ा सा कोको पाउडर लेके मैं पहले मिक्स कर लूँगी whipped cream को। इस तरह से क्या होगा ना, कोको पाउडर जो मतलब हम जब कलर यूज़ करते हैं तो कभी-कभी थोड़ा लिक्विड ही हो जाता है, मतलब थोड़ा लूज़ हो जाता है हमारे क्रीम, तो ना कोको पाउडर इसको अच्छे से एक बाइंडिंग देगा, ठीक है। और हमारे कलर को डार्क करने में भी कोको पाउडर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो अभी मैंने यहाँ पे दो कलर करने के लिए मैंने दो कटोरी ले लिया है। इसमें मैंने अलग-अलग करके क्रीम को थोड़ा-थोड़ा करके सेपरेट कर लिया है, ताकि एक में ब्लैक और एक में रेड में करके दिखाऊं आप लोगों को कि किस तरह होता है। बहुत ही अच्छा हो जाता है, एकदम डार्क हो जाता है हमारा कलर। तो मैंने यहाँ पे पेपिलॉन का red gel food colour use कर रही हूँ। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, बहुत अच्छे से मिक्स करते जाना है ताकि सारा कलर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत सारे केक की डे, डेकोरेशन में हमें मतलब dark colour की ज़रूरत पड़ जाता है, और हम जब dark colour करने जाते हैं क्रीम को तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। तो ये देखिए कितना अच्छे से इस तरह से हमारा जो रेड कलर है कितना डार्क हो गया है, प्रॉपर रेड हो गया है। और मैंने पेपिलॉन का सुपर रेड कलर जो है उसको मैंने यूज़ किया है। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा कलर। यहाँ पे मैं इसको भी मैं पेपिलॉन का black colour यूज़ करूँगी, gel food colour.
और gel food colour use करने से सबसे बेटर होता है, हमारा जो क्रीम का कलर है वो भी सही आता है और क्रीम का टेस्ट भी सही रहता है और क्रीम का जो टेक्सचर है वो भी करेक्ट रहता है, ठीक है। तो इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपको अगर लगता है कि कलर थोड़ा कम हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा कलर और ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले थोड़ा थोड़ा करके लेके मिक्स करके चेक कर लीजिए कितना डार्क चाहिए, उस हिसाब से आप कलर को ऐड करें। मुझे लग रहा है थोड़ा सा और हमें डार्क करना है ब्लैक को, ठीक है। थोड़ा सा और dark black हमें चाहिए। तो मैं क्या करूँगी, अभी थोड़ा सा आ, कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा black colour gel food colour जो है हमारा थोड़ा सा और ऐड कर दूँगी ताकि एकदम सही आ जाए हमारा। ब्लैक जो कलर है हमारा एकदम डार्क और जो बेसिकली पूरे केक को अगर आप कलर ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते हैं, मतलब मेरा कहने का मतलब है अगर आप food colour ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते पर क्रीम को dark black करना है तो उसके लिए भी अलग एक मेथड है जो कि मैं आगे चल के आप लोगों को दिखाऊंगी। तो इस video में मैं नहीं दिखाने वाली हूँ, उसको मैं नेक्स्ट किसी video में केक की डेकोरेशन के साथ ही उसको मैं बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है। तो ये हमारा दोनों कलर हो गया है मिक्स। तो आपको video अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट video.